क्या आपके पास भी एक Realme का डिवाइस है तो ऐसे में क्या आपको भी फेस लॉक में ये एरर देखने को मिल रहा है, can't verify face hardware not available okay करके एरर देखने को मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको दो ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन दो सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूँ 101% लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Realme phone की होम स्क्रीन पर आ जाना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने Realme के फोन में सेटिंग्स को निकाल के लाना होगा। तो दोस्तों अब मैं आपको सेटिंग नंबर फर्स्ट बताऊंगा कि आपको पहली सेटिंग कौन सी करनी, एनेबल करनी है, दूसरी सेटिंग इससे भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने Realme के फोन में सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पहला नेटवर्क एंड इंटरनेट का, दूसरा कनेक्टेड डिवाइस का, तीसरा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। तो यहाँ पर मुझे तीसरा ऑप्शन है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। तो हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके Realme phone की सेटिंग्स के अंदर भी सारी की सारी ऐप्स कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको राइट साइड पर टॉप कॉर्नर पर थ्री डॉट्स दिख रहे होंगे सर्च बार के साथ, तो आपको थ्री डॉट्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको शो ऑल ऐप्स या शो सिस्टम के आइकन पर क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल फोन में शो ऑल ऐप्स भी हो सकता है। तो जैसे ही आप शो सिस्टम के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली टॉप कॉर्नर पर सर्च वाले आइकन पर सर्च करना होगा S Y S T E M, आपको सिस्टम गैप डालना है, यू आई लिख के सर्च कर देना है। तो जैसे ही आप सिस्टम you आई लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको सिस्टम you आई पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सिस्टम you आई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा notification, permission, storage and cache. तो आपको स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको क्लियर केची कर देना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची करेंगे उसके बाद आपको एक स्टेप बैक करना है। तो यहाँ पर आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो इतनी सेटिंग कर देना है। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको वापस अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको वापस अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे, अब मैं आपको बताऊंगा दूसरी सेटिंग क्या करनी है। तो सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको नीचे बॉटम में दिख रहा होगा गूगल के साथ नीचे सिस्टम का, तो आपको सिस्टम के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सिस्टम के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहला लैंग्वेज का, दूसरा गेस्टर का, तीसरा date and time, backup, advance. तो आपको एडवांस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको नीचे दिख रहा होगा ऑप्शन रीसेट ऑप्शन, तो आपको रीसेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप रीसेट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन दिखा होगा reset wifi, mobile and Bluetooth. तो आपको पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको बता रहा है reset, there will reset all network setting including wifi, mobile data, Bluetooth. तो आपको नीचे बॉटम में रीसेट सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देना है यहाँ पर। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आपको रीसेट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होने वाला, बस आपके मोबाइल फोन की सिर्फ सेटिंग जो है रीसेट होने वाली। तो यहाँ पर आपको बॉटम में रीसेट सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा आपको यहाँ पर वेट कर लेना। तो यहाँ पर आपकी जो सेटिंग है रीसेट होने वाली है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी जरा बराबर डेटा डिलीट नहीं होगा। देखिए नेटवर्क सेटिंग I mean complete. तो जैसे आपकी सेटिंग कंप्लीट हो जाएगी तो अब आपको यहाँ पर बैक करना है। तो जैसे ही बैक अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो अब आपको फेस लॉक में प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल सकेगी।
तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.